राधे राधे जी, हैप्पी navratri, जय माता दी। आज navratri के सातवें दिन माँ दुर्गा के कालरात्रि रूप की पूजा की जाती है, तो आज हम उनकी कथा कहेंगे। सातवें दिन माँ कालरात्रि की आराधना की जाती है। ऐसा मान्यता है कि माँ कालरात्रि की पूजा तभी संपन्न मानी जाती है जब तक कि माँ की व्रत कथा को पढ़ा या सुना नहीं जाए। आइए जानते हैं कि माँ के इस रूप का वर्णन और माँ से जुड़ी पौराणिक कथा। माँ दुर्गा की सातवीं शक्ति कालरात्रि के नाम से जानी जाती है, अर्थात जिनके शरीर का रंग घने अंधकार की तरह एकदम काला है। नाम से ही जाहिर है कि इनका रूप भयानक है। सिर के बाल बिखरे हुए हैं और गले में विद्युत की तरह चमकने वाली माला है। अंधकारमय स्थितियों का विनाश करने वाली शक्ति है कालरात्रि। काल से भी रक्षा करने वाली यह शक्ति है। इस देवी के तीन नेत्र हैं। ये तीनों ही नेत्र ब्रह्मांड के समान गोल हैं। इनकी सांसों से अग्नि निकलती रहती है। ये गंधर्व की सवारी करती हैं। ऊपर उठे हुए दाहिने हाथ की वर मुद्रा भक्तों को वर देती है। दाहिनी की तरफ का नीचे वाला हाथ अभय मुद्रा में है, यानी भक्तों हमेशा निडर निर्भय रहो। बाईं तरफ के ऊपर वाले हाथ में लोहे का कांटा तथा नीचे वाले हाथ में खड़ग है। इनका रूप भले ही भयंकर हो, लेकिन यह सदैव शुभ फल देने वाली माँ है, इसलिए ये शुभंकरी कहलाई। अर्थात इनसे भक्तों को किसी भी प्रकार से भयभीत या आतंकित होने की कतई आवश्यकता नहीं। उनके साक्षात्कार से भक्त पुण्य का भागी बनता है। कालरात्रि की उपासना करने से ब्रह्मांड की सारी सिद्धियों के दरवाजे खुलने लगते हैं। तमाम असुरी शक्तियां उनके नाम के उच्चारण से ही भयभीत होकर दूर भागने लगती हैं। इसलिए दानव, दैत्य, राक्षस और भूत प्रेत उनके स्मरण से ही भाग जाते हैं। रक्त बीज एक ऐसा दानव था जिसे यह वरदान था कि जब जब उसके लहू की बूंद इस धरती पर गिरेगी, तब तब हर बूंद से नया रक्त बीज जन्म लेगा, जो बल, शरीर और रूप से मुख्य रक्त बीज के समान ही होगा। ऐसे में माँ कालरात्रि ने रक्त बीज की गर्दन काटकर उसे खप्पर में रख लिया ताकि रक्त की बूंद नीचे ना गिरे और उसका सारा खून पी गई। बिना एक बूंद नीचे गिरे जो भी दानव रक्त से उनकी जीवा पर उत्पन्न होते गए, उनको खाती गई। इस तरह माँ काली ने रक्त बीज का अंत किया।
तो आज की कथा को यहीं पर विराम देते हैं। कल आठवें Navratre पर माँ महागौरी की पूजा की जाती है, तो हम उनकी कथा कहेंगे। जय श्री राधे, जय श्री कृष्णा, जय माता दी, टेक केयर।